नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अमित यादव आपके अपने चैनल Ghar Per Pathsala में दोस्तों स्वागत करता हूं। दोस्तों जितने भी कैंडिडेट हैं जिन्होंने CRPF PARAMEDICAL STAFF के अंदर फॉर्म भर रखा है COOK TRADE के लिए, तो उसके ट्रेड के क्वेश्चन बाकी प्रीवियस ईयर में किस प्रकार का आपका पेपर आया है, एग्जाम गया है, उससे आपको पता चल जाएगा कि आपकी तैयारी कितनी है और परीक्षा का पैटर्न किस प्रकार से आ रहा है। केवल सपने देखने से वर्दी नहीं मिलेगी, इसके लिए आपके मन में जुनून होना चाहिए और आपको लगन से, पूरे लगन भाव से मेहनत करनी पड़ेगी, तब जाके आपको इस वर्दी को मिलेगी। वरना कंपटीशन इस भर्ती के अंदर बहुत ही ज़्यादा है। और स्पेशल बैच भी हमने चला रखा है इस भर्ती के लिए। जितने भी कैंडिडेट हैं जो पेड बैच ज्वाइन करना चाहते हैं, जिनमें आपकी क्लासेज रहेगी, मैथ वगैरह की भी रहती है, तो नीचे में मेरे मोबाइल नंबर दिए गए हैं, वहाँ पर आप मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करें कि सीआरपीएफ का हमें बैच ज्वाइन करना है, चाहे आपने किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रखा हो। तो चलिए दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं कि पिछली बार एग्ज़ाम का पैटर्न किस प्रकार से आया है COOK TRADE के लिए। तो मैं आपको दिखा देता हूँ पिछली बार का पेपर। तो ये देखिए, ये रसोईया पोस्ट के लिए यानी कि कुक पोस्ट के लिए है। और आपका पहला क्वेश्चन आपका ये है कि टमाटर सॉस के लिए सजावट क्या है। What is the garnish of the tomato sauce, यानी कि टमाटो सॉस के लिए सजावट क्या है, आपके ऑप्शन दिए गए हैं। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा बी, क्राउनाइट्स। ठीक है, नेक्स्ट है, पाक विधि को ब्लैंक के रूप में परिभाषित किया गया है। तो पाक विधि को किसके रूप में परिभाषित किया गया है, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर सी, रासायनिक प्रक्रिया। नेक्स्ट है, भारतीय आइसक्रीम को क्या कहते हैं। तीन नंबर क्वेश्चन है। तो क्या कहते हैं, लस्सी कहते हैं, कुल्फ़ी कहते हैं, खीर कहते हैं, क्या कहते हैं। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर बी, कुल्फ़ी। नेक्स्ट है चार नंबर आपका क्वेश्चन, खालिस्तान से निर्मित पेय लस्सी है, यानी कि ब्लैंक है, किससे लस्सी हमें किससे प्राप्त होती है। छाछ, छाछ तो उसे लस्सी को ही कहते हैं, क्रीम से प्राप्त होती है, दही से या फिर दूध से। तो इसका राइट आंसर रहेगा वो ऑप्शन नंबर सी रहेगा, दही से हमें लस्सी प्राप्त होती है। और दूध हमें किस, दही हमें किससे प्राप्त होता है, वो होता है दूध से। नेक्स्ट है, सब्जियों या मांस से भरे एक छोटा स्वादिष्ट पेस्ट्री एक पसंदीदा भारतीय क्षुधावर्धक है जो चाय पर या रात्रि भोजन के पूर्व पेय के साथ परोसा जाता है। तो इसका जो कौन सी डिश है वो आपकी, तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, समोसा। भारतीय रोटियां रुचिकर हैं, निम्नलिखित में से कौन सी भारत की रोटी नहीं है। तो जो छठे नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, कुबूस। नेक्स्ट है सात नंबर क्वेश्चन आपका, भारतीय पाक विधि का मुख्य घटक है घी। घी क्या होता है। तो सात नंबर का इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, क्लैरिफाइड बटर। जो इसका राइट आंसर रहेगा बी रहेगा सात नंबर क्वेश्चन का। नेक्स्ट है, करी का आधारभूत घटक क्या होता है? आठ नंबर आपका क्वेश्चन है। और करी का आधारभूत घटक क्या होता है? तो इसका राइट आंसर रहेगा, वो रहेगा ऑप्शन नंबर बी, हल्दी। नेक्स्ट है नौ नंबर आपका क्वेश्चन, टेबल या खाद्य चीनी क्या है? What is the table sugar? तो टेबल शुगर क्या होती है? नौ नंबर आपका क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर रहेगा option number D, sucrose. Next आपका दस नंबर आपका क्वेश्चन है, तंदूरी शैली की पाक विधि किस भारतीय भोजन की विशेषता है? तो दस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा तंदूरी शैली पंजाबी भारतीय भोजन की विशेषता है। तो दस नंबर क्वेश्चन का सी आपका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है ग्यारह नंबर आपका क्वेश्चन, निम्नलिखित में से लोकप्रिय डिश पकवानों में से किसका उद्भव दक्षिण भारत में हुआ है? तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन का जो है राइट आंसर रहेगा option number B, multi gateway soup. ठीक है, नेक्स्ट आपका आगे बारह नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से चावल का बना अंदर का लोकप्रिय डिश क्या है? तो बारह नंबर आपका क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बिरयानी, जो आंध्रा की फेवरेट डिश है। नेक्स्ट है तेरह नंबर क्वेश्चन आपका, किस सब्जी को विपीर्ण करने का क्या मतलब है? तो तेरह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, शीत जल में डालने से पहले उसे उबले हुए पानी से गर्म करना है, उसमें डुबोना। नेक्स्ट चौदह नंबर आपका क्वेश्चन है, ब्रेस करने का क्या अर्थ है? What is does mean by braise? तो चौदह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, बंद कंटेनर में द्रव की छोटी मात्रा में खाना पकाना। नेक्स्ट है पंद्रह नंबर क्वेश्चन आपका, स्मोक पॉइंट शब्द का क्या अर्थ है? तो पंद्रह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, वह बिंदु जब तेल जलने लगता है और उसमें धुआँ आने लगता है, यानी कि तेल में जब गर्म हो जाता है पूरी तरह से तो वो आपको पता है कि उसमें से धुआँ निकलने लगता है, तो उसे ही स्मोक पॉइंट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है सोलह नंबर क्वेश्चन, प्रिंट जेल जैसे आकार की मिठाई जो चीनी की गाढ़ी चाशनी में होती है क्या होती है? गाजर का हलवा, जलेबी, गुलाब जामुन या फिर रसगुल्ला। तो सोलह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? जलेबी। हैदराबादी भोजन निम्नलिखित में से किन भोजन का मिश्रण होता है? तो सत्रह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सी, मुगलई, लखनवी और फारसी। नेक्स्ट क्वेश्चन है अठारह नंबर क्वेश्चन यहाँ पे, निम्न इनमें से कौन सी बंगाली मिठाई है? तो बंगाली मिठाई कौन सी है? अठारह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, सभी को पता है कि बंगाल की जो फेवरेट मिठाई है वो कौन सी है? रसगुल्ला।
नेक्स्ट एंड कि आपको फेवरेट जो है हर राज्य की आपको मिठाइयाँ याद करनी है, मिठाइयाँ भी और फेवरेट डिश वहाँ से कौन सी हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका उन्नीस का, अधिक मीठी बनी किसी डिश को आप कैसे ठीक कर सकते हैं? यानी कि किसी डिश को आपने बनाया है उसमें ज़्यादा आपने मीठा डाल दिया तो उसको किस प्रकार से ठीक कर सकते हैं? उन्नीस का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, नींबू तथा नींबू का पानी को निचोड़ के एक निचोड़ में डाल लें, ठीक है। ऑप्शन आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है बीस नंबर क्वेश्चन आपका कि बेक किए गए खाद्य पदार्थों के लिए बेकिंग सोडा का उपयोग क्यों किया जाता है? यानी कि जो बेक करते हैं बेकरी में, जैसे ब्रेड वगैरह बनाते हैं, बिस्किट वगैरह बनाते हैं, तो उसमें क्यों करते हैं बेकिंग सोडा का उपयोग? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, किमनी कारक में प्रयोग किया जाता है, ठीक है। इक्कीस का किसी किसका आविष्कार भारत में किया गया है, यानी कि कौन सा आविष्कार जो है भारत में किया गया है, आपको ऑप्शन दिए गए हैं। तो जो इक्कीस का राइट आंसर रहेगा option number D, Worcestershire sauce का। निम्नलिखित में से नंबर बाईस क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित अधिक तले हुए स्नैकों में कौन सा भाजी के समान है? तो राइट आंसर रहेगा बाईस नंबर का आपका बी, पकौड़ा। तेईस नंबर आपका जो है इसके अंदर क्वेश्चन है तेईस नंबर का, गोवन भोजन को सुगंधित करने के लिए कौन सा पदार्थ सर्वाधिक साधारणतः प्रयोग किया जाता है? तो तेईस नंबर का इसका राइट आंसर रहेगा वो, वो रहेगा आपका ए ऑप्शन, नारियल। मिर्ची तथा मसालों से भरे भारतीय डिशों को इनमें से एक साइड डिश के रूप में परोसा जाता है तथा स्वाद को शांत किया जा सके। तो चौबीस का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर डी, रायता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कौन सा है? पच्चीस नंबर आपका क्वेश्चन है, साधारणतः निम्नलिखित भोजनों में से किसका मुख्य संघटक नारियल है? तो पच्चीस का जो है राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर ए, खोरमा। नंबर छब्बीस क्वेश्चन है आपका, सबसे तीखी करी या सबसे मसालेदार कौन सी है? तो छब्बीस का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर बी, विदालू। सत्ताईस नंबर आपका क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी डिश में प्याज ज़्यादा होता है? तो कौन सी डिश में होता है? तो सत्ताईस नंबर आपका क्वेश्चन, इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा दो प्याजा। अट्ठाईस नंबर आपका क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय मीठा नहीं है? तो कौन सा भारतीय मीठा नहीं है? तो अट्ठाईस का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आपका उनतीसवां, मायोनाइज बनाने में अंडों का पाक उपयोग क्या है? तो उनतीस का जो है राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर डी, पायस करना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका तीस नंबर, समान आकार के आलू, कद्दू और गाजरों को 180 डिग्री सेल्सियस पर भूनते समय यह सुनिश्चित करने के लिए कि एक समय पर परोसने के लिए तैयार हो, उन्हें पकाने का सर्वोत्तम क्रम क्या है? तो तीस का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर ए, आलू, गाजर, कद्दू। नेक्स्ट है इकतीस नंबर आपका, रॉक्स में मक्खन तथा आटे के सही अनुपात का उपयोग किया जाना चाहिए यह सुनिश्चित करने के लिए सॉस। तो इसका जो इकतीस का राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर बी, अलग न हो। नेक्स्ट है बत्तीस क्वेश्चन आपका, किसी कार्य प्रवाह योजना या तैयारी सूची में कार्यों को कैसे प्राथमिकता दी जाती है? तो बत्तीस का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, कठिनतम तथा दीर्घतम कार्य पहले किए जाते हैं। नेक्स्ट आ गया आपका तैंतीस का, फल की पाक विधि किस नम विधि में सुगंध तथा नमी प्रदान करते समय फल का रूप एवं अपरिवर्तित रहता है? तो तेईस का तैंतीस का राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर ए, गर्म पानी में तलना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कर्तन छुरी क्या कार्य करती है? तो इसका राइट आंसर रहेगा वो रहेगा बी, छोटे घटकों को छीलने तथा काटने में। नेक्स्ट आ गया आपका पैंतीस का, खाद्य वस्तु पर सर्वोत्तम उपयोग की तिथि तथा अंतिम तिथि क्यों अंकित की जानी है? तो पैंतीस का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आपका बी, ताकि सुनिश्चित कर सके कि बेचने के लिए तिथियां सही हैं। नंबर छत्तीस, प्यूरी है, प्यूरी क्या है? तो छत्तीस का जो राइट आंसर है वो बी, सब्जी या फलों का मैश किया हुआ गुद्दा। सैंतीस है, उबलते हुए पानी में नमक डालना उस पर क्या प्रभाव डालता है? तो सैंतीस का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, पानी उबलने की प्रक्रिया को मंद कर देता है। नेक्स्ट है आपको अड़तीस का, इन कर्तन ब्रांडों में सबसे स्वास्थ्यकारक कौन सा है? तो अड़तीस का जो राइट आंसर रहेगा option number C, plastic. Bharat में मिर्ची व तंबाकू द्वारा लाया गया है। तो उनतालीस का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आपका आ गया आपका चालीस नंबर, पाक विधि के किस प्रकार को वेट हीट या पाक विधि कहते हैं? तो चालीस नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर सी, ब्रेंगसिंग। तो ये चालीस आपके क्वेश्चन थे, आपको बहुत ही अजीब भी लगे होंगे कुछ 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 क्वेश्चन जो आपने कभी सुने नहीं होंगे, लेकिन एग्ज़ाम के अंदर आपको पता चल गया कि किचन से रिलेटेड किस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे। और पहले एग्ज़ाम के अंदर आए हुए पूरा का पूरा पेपर है, इसमें आगे आपके इंग्लिश, हिंदी और मैथ और जीके के आपके क्वेश्चन हैं। ठीक है, टोटल इसके अंदर सौ क्वेश्चन यहाँ पे दिए गए हैं, लेकिन मैंने आपको केवल ट्रेड से रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन करवाए हैं। तो जिन भी कैंडिडेट को सिलेक्शन लेना है, एग्ज़ाम की तैयारी करनी है, तो उनके लिए मैंने आपको पहले भी बताया है कि इन नंबर पर आप मुझे व्हाट्सअप मैसेज करें और सीआरपीएफ का बैच ज्वाइन करें, जिसके अंदर आपकी मैथ वगैरह क्लासेज होती है और सभी प्रकार के आपको नोट्स उसके अंदर मिल जाएंगे। पेड बैच है, फीस आपसे ली जाएगी। मैसेज करने के बाद में आपको बता दिया जाएगा किस प्रकार से आपको जुड़ना है और किस प्रकार से आपको पेमेंट करनी है। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय भारत और जय हरियाणा दोस्तों।